आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी फिश एन बीन सैलेट फिश एन बीन सैलेट बनाने के अज़्जा दरकार है मचली 300 ग्राम उबली हुई हरा लोबिया एक पाउ ताजा लाल लोबिया आधी प्याली उबले हुए सफैद लोबिया आधी प्याली उबले हुए तिमाटर दो अदर ड्रेसिंग के लिए दरकार है जटून का तेल एक चथाई कप मस्टर्ट पेस्ट एक चाई का चम्मच सफैद सिलका एक खाने का चम्मच लीमू का रस एक खाने का चम्मच लेसन एक अदर बारी कटा हुआ पार्सले एक चथाई गट्टी बारी कटी हुए लीमू का चिलका आधा चाई का चम्मच नमक हस्ब जायका काली मिर्च आधा चाई का चम्मच कुटी हुए फिशन बीन चैलेट बनानी की तरकीब है पहले गरम पानी में मचली को उबाल कर एक तरफ रख दे इसके बाद हरा लोबिया को भी उबाल कर छोटे तुकडों में काट कर एक तरफ रख दे अब एक प्याली में लाल लोबिया सफेद लोबिया, ताजा लोबिया मचली और टिमाटर शामिल करके एक तरफ रख दे लेसन और पार्सले को बारिक काट ले अब एक अलग प्याले में जैटून का तेल, मस्टरड पेस्ट सिर्का और लीमू का रस शामिल करके खूब अच्छी तरह से मिक्स कर ले अब इसमें लेसन, पार्सले, लीमू का छिलका, नमक और काली मिट शामिल करके खूब अच्छी तरह मिक्स कर ले यहां तक कि ड्रेसिंग खूब गाड़ी हो जाए अब इस ड्रेसिंग को बीन्स वाले प्याले में शामिल करके खूब अच्छी तरह मिक्स करें और मेहमानों को मज़ेदार फिश एंड बीन सालिड सर्फ करें